Hello friend, welcome to my channel. Aasteen ka design बनाने के लिए सबसे पहले हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड, हमारी आस्तीन की लंबाई तेरह इंच है। तेरह इंच की लंबाई नापने के बाद नीचे की साइड से हम चार इंच की लंबाई नापेंगे और इसे हल्का सा गोल शेप में हम लाइन अप कर लेंगे और इसे कट कर लेना है हमें। अब हम आस्तीन के कपड़े को बीच में से इस तरीके से कट कर लेंगे फ्रेंड। अब हमें इसकी सिलाई करनी है, तो इसकी सिलाई करने के लिए डेढ़ इंच चौड़ा उरेबी कटा हुआ कपड़ा लेंगे फ्रेंड। कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ पे लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो जिस शेप में हमारा आस्तीन का कटिंग हुआ है बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, अगर आपको उरेबी कपड़े की कटिंग करने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं कि किस तरीके से उरेबी कपड़े की कटिंग की जाती है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और यहाँ से हमें कपड़े को फोल्ड करना है। तो इस तरीके से फ्रेंड कपड़े को फोल्ड करें और इसके ऊपर सिलाई चला लें। तो फ्रेंड, आप मार्केट जैसा रेडीमेड पाइपिंग आप बहुत ही इजी स्टेप में इस तरीके से बना सकते हैं। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड जो हमारा दूसरा आस्तीन का टुकड़ा है उसमें भी हमें पाइपिंग लगा लेना है। तो फ्रेंड, हमने एक साइड में पाइपिंग लगा ली है और हमारी दूसरी साइड की भी लाइन कंप्लीट हो चली है फ्रेंड। ये देखिए, हमने दोनों साइड में पाइपिंग लगा ली है। अब हमें क्या करना है, एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। कपड़े की चौड़ाई दो इंच है और कपड़े की लंबाई फ्रेंड आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। इसे एक साइड से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करके दूसरे साइड से फ्रेंड इसमें छोटे-छोटे चुनट बना लेंगे। तो यहाँ से आपको इसमें छोटे-छोटे चुनट बना लेने हैं।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे। आस्तीन के कपड़े को हमें इस तरीके से एक बराबर में रखना है और जहाँ से हमारा उरेबी कटिंग है वहाँ से हमें चुनट को यहाँ पे लगाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई चला लेना है। तो जिस शेप में हमारी आस्तीन की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी शेप में चुनट को लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा चुनट को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड जो हमारा दूसरा आस्तीन का टुकड़ा है उसमें भी हम चुनट लगा लेंगे। तो फ्रेंड हमारा दूसरा साइड भी कंप्लीट हो चला है। अब एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे, इसे फोल्ड करेंगे और आस्तीन के कपड़े पे इसे लगाते हुए हमें सिलाई चला लेना है। तो आस्तीन के कपड़े के नीचे की साइड में हम लगाएंगे और ऊपर की साइड में हम आस्तीन के कपड़े पे सिलाई चला लेंगे। अब हमें दूसरा टुकड़ा ज्वाइंट करना है आस्तीन के कपड़े का। इसे यहाँ पे ज्वाइंट करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे एक बराबर में। तो फ्रेंड इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। और फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब ऊपर के साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड पत्ते के शेप में हम बकरम की कटिंग करके इसे कपड़े पे चिपका देंगे और बिल्कुल उसी शेप में हम कपड़े की भी कटिंग कर देंगे। अब फ्रेंड हमें धागे से सिलाई चलाकर हमें कुछ इसमें इस तरीके से धागे वाली डिज़ाइन को तैयार करना है। ये देखिए हम पत्ते में हल्का सा धागे वाला डिज़ाइन बनाएंगे जो कि ये बहुत ही प्रीटी लगेगा और बहुत ही सुंदर भी लगेगा। तो इस तरीके से फ्रेंड आपको भी पत्ते में डिज़ाइन बना लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को फोल्ड करेंगे। कपड़ा उरेबी कटा हुआ होना चाहिए और इसे पत्ते के ऊपर लगाते हुए जिस शेप में हमारा पत्ते का डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे और डिज़ाइन को अब हम सीधा कर लेंगे। डिज़ाइन को सीधा करने के बाद फ्रेंड किनारे के साइड से हमें कपड़े को फोल्ड करना है। तो हमें कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड इसके ऊपर डायरेक्ट सिलाई चलाने की कोशिश ना करें। डायरेक्ट सिलाई चलाने पे आपका डिज़ाइन परफेक्ट शेप में नहीं बैठेगा और आपके डिज़ाइन में फिनिशिंग भी नहीं आएगा। तो इस पर हल्का हल्का सिलाई चलाएं और इसे कपड़े को अच्छे से फोल्ड करते जाएं, जिससे आपके डिज़ाइन में फिनिशिंग भी अच्छा आएगा और आपका सिलाई भी परफेक्ट चलेगा। ऐसी फ्रेंड हमें तीन डिज़ाइन बना लेनी है। तो हमने ऐसी तीन डिज़ाइन बना ली है, ये देखिए। अब हमें डिज़ाइन को फ्रेंड यहाँ पे लगाना है। एक डिज़ाइन को हम यहाँ पे लगाएंगे और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ पे दूसरे डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे और बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ पे तीसरे डिज़ाइन को ज्वाइंट करना है और उसी शेप में हमें सिलाई चला देना है। तो फ्रेंड ये देखिए हमारा डिज़ाइन बहुत ही प्रिटी लग रहा है और बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में बना सकते हैं। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन में फ्रेंड बटन लगा देने हैं। तो यहाँ पे हम बटन लगा देंगे। ये देखिए हमने डिज़ाइन में तीन बटन लगाए हैं। एक बटन हमने बीच में लगाया है और दो बटन हमने ऊपर की साइड में लगाई है। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।